बॉलिवट के किंग खान शारुक खान यूही सब के फेवरेट नहीं है इसके पीछे कई कारण है और सबसे बड़ा कारण ये है कि वो मुस्लिम होने पर भी मंदिल में दर्शन करने जाते हैं यानि धर्म के नाम पर खुद को बांटते नहीं हैं और नाहीं अपने परिवार को ऐसा करनी की सीख देते हैं अभिहाली में शारुक खान वैश्णो देवी मंदिर भी पहुँचे थे तो अब क्यूंकि शारुक खुद मुस्लिम है और उनकी पतनी हिंदू तो ऐसे में आक्टर के बच्चे उनसे पूछते हैं कि हमारा धर्म क्या है जिसमें शारुक का जवाब आपका दिल जीत लेग एक इंटर्वियू में शारुक खान ने बताया था कि जब मेरे बच्चे मुझसे पूछते हैं कि हमारा धर्म क्या है तो मैं उन्हें यहीं कहता हूँ कि आप पहले इंडियन हैं और आपका धर्म इंसानियत है इसके साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि कई बार वो इस सवाल का जवाब बच्चों को तो हिंद बनेगा ना मुसल्मान बनेगा गाने के जरीए भी देते हैं बतादे कि इन दिनों शारु खान सोशल मीडिया पर काफी ज़ादा ट्रेंड कर रहे हैं हाली में उनकी फिल्म पठान का टीजर रिलीज हुआ था जिसके बाद फैंस फिल्म के रिलीज होने का बेसबरी से इंतसार कर रहे हैं इसके अलावा फिल्म का गाना बेशर में रंग भी रिलीज हो चुका है जिसमें शारुक और दिपिका की सिजलिंग केमिस्ट्री देखने को मिल रही आपको ये भी बता दे कि शारु खान इन दिनों खूब सुर्ख्या बटो रहे हैं क्योंकि पहले तो वो मक्का मदीना पहुँचे थे और अब वो रविवार रात कट्रा में माता वैशनों देवी के दर्शन के लिए पहुँचे थे उन्होंने यहां हाजिरी लगाई और प्रार्तना की मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक शारु खान इस दोरान अपने सुरक्षा कर्मियों के साथ देखे गए उन्होंने अपने चेहरे और शरीर को इस तरह ढखा था कि वे पहचान में ना आए अब बात करें शारु खान की तो शारु खान हमेशा से दोनों ही धर्मों को मानते आए इसके साथ ही उनका देश प्रेम हमेशा देखने को मलता है आपको ये भी बता दे कि शारु खान आर्मी मैन बनना चाहते थे और ये सपना उनका बच्छपन से था इसके बारे में उन्होंने एक एंटिव्यू दिया था उन्होंने बताया था कि बचपन से आर्मी में जाना चाहते थे लेकिन उनके आर्मी आफिसर बनने के रास्ते में एक बड़ी दिल्चस्प वजह आड़े आ गई उनके लंबे बार जिसके बार मीडिया की पढ़ाई करते करते शारुक ने थेटर में दिल्चस्प पिली और आक्टिंग करने लगे झाल